Hello friends, welcome back to my channel. और आज मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ पराठे की एकदम न्यू रेसिपी। ये जो पराठा है ना, ये सिंगल लेयर बिल्कुल भी नहीं है। एक तो इसकी लेयर भी कम नहीं है और ये ओवरलोडेड पराठा है। सो फ्रेंड्स, आपने पिज़्ज़ा के बारे में तो सुना होगा कि ओवरलोडेड पिज़्ज़ा, लेकिन कभी आपने ये नहीं सुना होगा ओवरलोडेड पराठा। तो आज हम बनाएँगे ओवरलोडेड पराठा। तो ये देखिए, आटा लिया था मैंने, गेहूँ का आटा, और नॉर्मल तरीके से इसे गूंद लेना है। जस्ट थोड़ा सा नमक मिलाया और इसे अच्छे से। सो फ्रेंड्स, अब हम इस आटे का डो बनाएँगे, वो भी दूध की हेल्प से। तो यहाँ पर मैं आधा कटोरी दूध ले रही हूँ। थोड़ा थोड़ा दूध डालते हुए इस आटे से हम डो बना लेंगे। देखिए, थोड़ा सा मैंने दूध डाला है। अब इसे स्पून की हेल्प से मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। अभी देखिए, बहुत अच्छे से हमारा ये जो आटा है मिक्स होना शुरू हो गया है। इसके जब हम पराठे बनाते हैं ना, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं और एकदम से सॉफ्ट वाले पराठे बनते हैं, अलग ही टेस्ट निकल के आता है। आप एक बार ट्राई करके देखिएगा, आप इस पराठे के तो दीवाने हो जाएँगे। सो ये देखिए, मैंने इसमें से थोड़ा सा दूध डाला था और अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब हमें कई बार होता है कि आधा कटोरी मैं आपको बता रही हूँ, आपके आटे में तो आधा कटोरी से ज़्यादा लग सकता है जो दूध है। तो इसी तरह से आपको बस बता देती हूँ कि जो डो है, आपको रोटी वाला डो होता है ना, वैसा वाला डो बना के तैयार करना है। सो फ्रेंड्स, अब इस डो को मैं एक सीट पर उतार लेती हूँ। थोड़ा सा डो लिया मैंने उसमें से और ये देखिए, थोड़ा सा घी लगाकर मैं इसको हल्के हाथों से इस तरह से अच्छे से स्ट्रेच कर लूँगी। इससे क्या होगा ना, ये थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाएगा, सिल्की सा हो जाएगा और फिर हम इससे बनाएँगे पेड़े और पेड़े बनाने के बाद हम इससे अच्छे से टेस्टी वाले पराठे बना लेंगे। ये देखिए, हमारे जो ये डो है वो बनकर तैयार हो गया था, एकदम से सॉफ्ट लग रहा था। ये देखिए, दिख रहा है ना आपको, एकदम से सॉफ्ट सा डो बनकर तैयार हो गया है। तो यहाँ पर मैं इसके तीन पेड़े तोड़ लूँगी इस तरह से। इस तरह से हम इसे बना लेंगे, अच्छे से गोल गोल बना लेंगे हाथों से घुमाते हुए। ये देखिए, डो से आपने पेड़े तो बहुत बनाए होंगे, तो इसी तरह से आपको पेड़े बनाने हैं। तीन पेड़े बन गए हैं इस डो से। अब ये मैंने तीन आलू लिए हैं, एक हरी मिर्च ली है, धनिया लिया है मैंने। धनिया आप अपने हिसाब से डाल लीजिए। यहाँ देखिए, मैं लहसुन को ग्रेट करके डाल रही हूँ। साथ में मैं एक इंच जिंजर का टुकड़ा यानी कि अदरक का टुकड़ा डाल रही हूँ। यहाँ पर मैं डाल रही हूँ एक चम्मच जीरा पाउडर, एक चम्मच चाट मसाला, नमक स्वाद अनुसार, आधा चम्मच काली मिर्च। अभी देखिए, अब इसको अच्छे से एक गिलास की हेल्प से इस तरह से क्रश कर लेंगे। ये देखिए, अच्छे से इसे क्रश कर लेंगे। सो फ्रेंड्स, अगर आपके पास मैसर है तो आप उसकी हेल्प से भी इस काम को कर सकते हैं। और देखिए, मेरे पास नहीं था तो मैं इस तरह से ग्लास की जो तली होती है उससे इसे अच्छे से मैश कर रही हूँ। सो फ्रेंड, ये जो ट्रिक्स होती हैं ना, ये आपकी जो काम की ट्रिक्स होती हैं। अगर आपके पास कोई चीज़ नहीं है तो ज़रूरी नहीं है कि आपको मार्केट से ही बाय करनी है। आपके इर्द गिर्द जो भी सामान आपको दिखते हैं उनसे आप इस तरह से काम में ले सकते हैं, अच्छे से आप उनसे काम कर सकते हैं और आपको कभी महसूस भी नहीं होगा कि आपके पास ये चीज़ नहीं है।
तो देखिए हमारा जो बैटर था वो बनकर तैयार था, हमारा आलू वाला पेस्ट बन गया था। तो अब हमें एक पराठा बना लेना है। तो देखिए पराठा ना आज मुझसे बहुत ज़्यादा <laughs> मुड़ रहा था, मैं बार बार कोशिश कर रही थी। पहली बार ऐसा हो रहा था कि मेरा पराठा ना बार बार मुड़े जा रहा था। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा मैदा लगा लिया है। देखिए इसको बिल्कुल पतली सी शीट बना के तैयार करनी है। ये देखिए इस तरह से इसे फैला देंगे, बहुत अच्छे से फैलाना है इसको। जितना आप इससे पतला बना सके उतना इसे पतला बना लीजिए। ये देखिए बहुत अच्छे से ये बेल रहा था, कितने अच्छे से हमारा आटा बनकर तैयार था, एकदम से स्मूथ वाला। और आपको बिल्कुल पतली शीट बना रही बनानी है इसकी, दिखाई दे रही है ना आपको, बहुत ही ज़्यादा पतली शीट है ये। ये देखिए थोड़ा सा और बेल लेती हूँ मैं इसको, बस इसी तरह से थोड़ा सा और बता देना है। और इसको अगर आपसे ये गोल नहीं बन रही है, जैसे कि देख रहे हैं ना आप, मेरे से भी ये गोल नहीं बनी क्योंकि सुबह का टाइम है और मेरे को बच्चों के लिए नाश्ता बनाना था, ये लंच बॉक्स में डाल के देना था, क्योंकि बच्चों को ना बहुत ही ज़्यादा पसंद है ये पराठा, तो इसीलिए मैं बस इसे जल्दी से बना रही थी। तो देखिए कहीं से मुड़ रही थी, कहीं से कुछ हो रहा था, तो आप भी इस तरह से बना <laughs> सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि प्रॉपर इसकी शेप चाहिए। ये देखिए हमें इसको चार हिस्सों में डिवाइड करना है। तो देखिए पहले हिस्से पर मैं लगा रही हूँ आलू। तो आलू को आपको बहुत अच्छे से खूब सारा आलू यहाँ पर लगाना है। ऐसा नहीं है कि ये फट जाएगा या बाहर निकल जाएगा। देखिए आप देख रहे हैं ना, मैं आलू की जिस तरह से लेयर लगा रही हूँ, मोटी सारी लेयर लगा रही हूँ, कोई छोटी लेयर नहीं लगाई है। अब ये देखो इसको हल्के हाथों से एक साइड से उठाना है और दूसरी साइड इसे इस तरह से पलट देना है। अब ये यहाँ पर पलट गया था और ये देखिए दूसरी साइड में जो लगाना है, यहाँ पे सेजवान चटनी लगा रही हूँ। तो इसको हाथों से इस तरह से स्प्रेड कर सकते हैं, उससे क्या होगा ना, जो चटनी है ना इक्वली स्प्रेड हो जाएगी। ये देखिए हमने लगा दिया एक साइड जो चटनी है वो, और अब ये देखिए ये वाली लेयर पे हम लगाएंगे, इस लेयर पे लगा देंगे हम थोड़ा सा, ये फिर से चटनी लगा रही हूँ। यहाँ पर मैं पिज़्ज़ा पास्ता सॉस लगा रही हूँ, ये घर का बना हुआ है, तीखा बिल्कुल भी नहीं है। मेरी दोनों चटनियाँ घर की बनी हुई है। शेज़वान चटनी से आप सोच रहे होंगे बहुत ज़्यादा तीखी है, तो बिल्कुल भी तीखी नहीं है क्योंकि मैंने घर पे बनाई है। अब दूसरी वाली लेयर पे, जो तीसरी लेयर है सॉरी, उस पर मैंने डाल दिया है यहाँ पर पनीर। तो पनीर को ग्रेट करके इस तरह से डाल दें और ये देखिए एक लेयर इस तरह से बंद कर दें। अब लगा आपको कि हमें ये गोल बनाने की ज़रूरत थी? बिल्कुल भी नहीं लगेगा आपको कि ये गोल बनाने की ज़रूरत है। इसको इसी तरह से आप बना लीजिए। ये देखिए अब हमें हल्के हाथों से इसे थोड़ा सा फैलाना है, ज़्यादा नहीं बड़ा करना है क्योंकि हमने ऑलरेडी जितना पराठे का साइज़ होता है उतना इसको बना दिया था। अब इसको हम तवे पर रखेंगे, तवे पर डाल देंगे। गरम हो गया था मेरा तवा, मैंने पहले से ही इसे गैस पे रख दिया था। अब ये तवा गरम था, गर्मा गर्म तवे पर गर्मा गर्म पराठा सेक लेते हैं। ये देखिए पराठा जब एक साइड से सिक जाएगा तो हम उस पर घी लगा देंगे। घी या तेल जो भी आप खाते हैं, आपके बच्चे जिस फ्लेवर में पराठा लाइक करते हैं आप वही चीज़ यूज़ कीजिए। तो ये देखिए पराठा हमारा एक साइड से अच्छे से सिक गया था, हमने इसे पलट के देख लिया है कितने अच्छे से ये सिक चुका है। इसकी लेयर जो है कितनी अच्छी लग रही है, इसका कलर कितना अच्छा लग रहा है। अब हम क्या करेंगे ना, इसे दूसरी साइड से भी इसी तरह से सेक लेंगे। ये देखिए थोड़ा सा घी लगाएंगे और इसे अच्छे से सेक लेंगे।
सो फ्रेंड्स, दोनों साइड से हमारा जो पराठा है बहुत अच्छे से सिक गया था। दिख रहा है ना कितना क्रंची है। और इसकी लेयर्स दिखाऊं तो देखो कितने अच्छे से भाप निकल रही है, बहुत गर्म है। और इसकी लेयर्स भी मैं आपको दिखा नहीं पा रही हूँ। तीनों लेयर में आपको स्टफिंग दिखाई देगी। ये देखिए इस तरह से हम इसको काट सकते हैं, स्लाइसिस में काट सकते हैं। आप चाहे तो इसके तीन टुकड़े कर सकते हैं और टिफ़िन में डाल सकते हैं, या फिर सीधे ही आप इस पराठे को बच्चों को डाल के दे सकते हैं टिफ़िन में। तो ये पराठा खाने में बहुत ही ज़्यादा यम्मी था, ऑसम था, बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है। मैं इस तरह से बच्चों को ये टिफ़िन में डाल कर देती हूँ। देखिए, देख रहे हैं ना आप, इस तरह से बहुत गर्म है अभी भी। तो ये मैं रोल बना के यहाँ पर पहले मेरे बड़े वाले बेटे के टिफ़िन में डाल रही हूँ, फिर बेटी के में और फिर छोटे वाले बेटे के में। तो ये इस तरह से मैंने टिफ़िन को बना दिया था। और सुबह का टाइम था, मैं प्रॉपर आपको दिखा नहीं पाई, बस झटपट मैंने सारे टिफ़िन पैक कर दिए थे। सो फ्रेंड, अगर आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आई है, लंच बॉक्स आइडिया पसंद आया है, ब्रेकफास्ट आइडिया पसंद आया है, तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना न भूलिएगा।